तो आज हम बात करेंगे Introducing Probability. Probability दरअसल एक कैलकुलेटेड गेस का नाम है। अगर हम इसको बहुत ही सिंपल वे में डिफाइन करें तो फर्ज करें जब हम यूं बात करते हैं जी कि there are like 60% chances, 60% chance है कि अगले 10 आवर्स के अंदर अंदर बारिश होगी। अब 60% जब हम बारिश होने की Probability या होन, होन, किसी चीज के होने के चांस के साथ रिलेट करते हैं तो हम असम्पशन हमारी क्या होती है कि 0% का मतलब फिर क्या होगा, नो रेन, नो रेन। और आ, जो हमारे पास हंड्रेड परसेंट है उसका मतलब क्या है, sure rain, rain for sure, sure rain, यानी लाजमी बारिश होगी। तो अब ये 60% जो हम नंबर की बात करें, इस परसेंटेजेस की बात करें, इसका मतलब क्या है कि there are more chances, more likely, मैं वर्ड यूज करूंगा मोर लाइकली के चांसेस होंगे कि बारिश होगी, ठीक है। तो आउट ऑफ 100% में 60% मेरे, मुझे यकीन है कि अगले 10 आवर्स के अंदर बारिश होगी। अब this is called Probability, आम लफ्जों में इसको Probability कहते हैं। बट let's say अगर एक कोई चीज है, फॉर एग्जांपल अगर मैं एक कॉइन को टॉस करता हूँ, ठीक है, एक कॉइन को टॉस करता हूँ, ठीक है, सो व्हाट्स the Probability कि मेरे पास हेड आए, ठीक है, मेरे पास हेड आए। अब ये बहुत सिंपल सा है, ठीक है, इसमें मैं सिंपली क्या कह सकता हूँ, सबसे पहले मुझे देखना होगा कि sample space मेरी, यानी इस मेरे पास टोटल पॉसिबिलिटीज क्या है, मेरे पास क्या क्या आ सकता है। अब मैं देखा मेरे पास हेड भी आ सकता है, मेरे पास टेल भी आ सकता है। अब हेड और टेल, तो मैं क्या कह सकता हूँ जी, Probability ऑफ हेड, जिसको मैं पी Probability ऑफ हेड लिखता हूं, या कुछ बुक्स के अंदर जस्ट पी ऑफ हेड लिखा होता है। तो Probability ऑफ हेड क्या है, Probability of head equals 1, क्योंकि हेड अन जो हमारी डिजायर्ड आउटकम है, जो हमें आउटकम रिक्वायर है वो क्या है, हेड, जबकि टोटल आउटकम्स कितनी है, हेड एंड टेल जो कि 2 है। तो इसका मतलब है 2 में से 1, यानी 2 में से 1, that means के हाफ, विच मींस 50%, 50% चांस है कि अगर मैं अपने कॉइन को टॉस करता हूं तो मेरे पास हेड आए। अब ये कॉइन मजीद जो इसके ऊपर लिमिट कंडीशंस हैं वो क्या है जी, कॉइन फेयर होना चाहिए। फेयर से मुराद के हेड या टेल आन दोनों के आने के चांसेस जो हैं वो बराबर होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि कॉइन जो है वो अनफेयर हो, मतलब किसी साइड से टूटा हो या किसी साइड से ज्यादा मोटा हो या ज्यादा पतला हो। कॉइन जो है फेयर होना चाहिए, मीन के दोनों हेड या टेल आने की जो Probability है, जो चांस है वो बराबर होना चाहिए। तो इस केस में हमारे पास Probability ऑफ हेड क्या हो जाएगी, 50%। हम एक और एग्जांपल लेते हैं, फर्ज करें हम एक डाइस, डाई को रोल करते हैं, I don't know dice या डाइस, डाइस को रोल करते हैं, ठीक है, यानी जिसको हम लड्डू का, लड्डू का जो दाना होता है हम उसको यूं बोलते हैं जी डाइस, ठीक है, छिक्का भी जिसको हम पंजाबी में कहते हैं। अब इसके ऊपर जो possible outcomes हैं वो क्या है, 1 2 3 4 5 एंड 6। अब अगर मैं Probability फाइंड आउट करना चाह रहा हूं, what is the Probability of ऑड नंबर्स, थोड़ा सा डिफिकल्ट ले लेते हैं, ऑड नंबर्स, ठीक है। अब ऑड नंबर्स अगर आप देखें तो ऑड नंबर सबसे पहली बात है कि हम देखते हैं ऑड नंबर्स हैं क्या जो कि टू से डिविजिबल नहीं होते। जैसे अगर मैं स्टार्ट करता हूँ तो वन एक ऑड नंबर है, थ्री एक ऑड नंबर है, फाइव एक ऑड नंबर है। तो इन सिक्स possible outcomes में one, two and three, there are three desired outcomes हमारी। ये क्या है? Desired outcomes divided by total outcomes कितनी है? Six. Three over six, that means three one times three, three two times six, one by two, again fifty percent, again fifty percent. तो फिफ्टी परसेंट चांस है मेरे पास जो है वो ऑड नंबर्स आए। या इस चीज की Probability क्या हो सकती है कि मैं जब you know एक डाइस को टॉस करता हूं तो मेरे पास नंबर जो है, ठीक है, नंबर x है, x should be greater than, चलें x should be greater than five। अब x should be greater than five का मतलब है कि फाइव नहीं हो सकता। अब फाइव से बड़ा नंबर क्या है? सिक्स। तो इसका मतलब सिक्स जस्ट एक ही नंबर है पूरे इन आउटकम में, तो Probability क्या हो जाएगी? वन ओवर सिक्स। तो वन ओवर सिक्स जो कि बनती है, अगर हम, अगर मैं ऑन कैलकुलेटर देख लूँ इसको, तो वन, अगर मैं परसेंटेज में चला जाऊं तो one divided by six equals six multiply by hundred कर देंगे, ठीक है, तो ये आ जाएगी sixteen point six seven percent. तो sixteen point six seven percent chance है कि जब मैं एक डाइस को फेंकता हूं, उसको रोल करता हूं, तो मेरे पास जो है वो नंबर जो है वो ग्रेटर देन फाइव आए। तो यूं देखिए Probability को अगर हम सिंप्लीफाइड फॉर्म में डिफाइन करते हैं, ठीक है, probability of an event A, तो क्या हो जाएगी? डिजायर्ड आउटकम्स, यानी वो आउटकम्स या probability where where A is true, where A is true, ठीक है, ठीक है, divided by divided by all possible outcomes, all possible out, all possible या इवेंट कह लें, ठीक है, इवेंट Probability के बजाय हम वर्ड यूज कर लेते हैं event, event where A is true, event, event जहां पे A is true divided by all possible outcomes, all possible events चलें कह लें, ऑल पॉसिबल इवेंट्स। तो ये यूं हम Probability को जनरलाइज करके डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। ये Probability की बेसिक डेफिनेशन हो जाएगी, जो कि मोस्ट ऑफ द केसेस में ये डेफिनेशन जो है वो ट्रू है, ठीक है। समहाउ हमारे डिफरेंसेस आते हैं जो कि हम फर्दर जो lectures के अंदर डिस्कस करेंगे, but so far this is probability. इस तरह से हम Probability को डिफाइन करते हैं और मजीद इस पे हम नेक्स्ट वीडियोस के अंदर बात करेंगे।